नमस्ते वाडमित्रों, क्यम छो, आशाचे आप सव खूप मजामा हाशो, औने गरे रही आप तमारा मातापिता औने आपना सिक्षक स्रीनी मदत्ती खूप सारी रिते भणी रहा हाशो हवे, कोश नीजवात आपने आगलवधारिये, तो कोशो मा गणी विबिनता छे, गणी विवीदता छे, गणू बदू अलग-अलग पणू एमाँ छे तो कोशो संख्यानी दस्तिये एमाँ विबिनता छे, कोशो मा आकारनी दस्तिये विबिनता छे, अने कोशो मा कदनी द्रस्तिये पण विबिनता छे सवथी प्यला आपड़े कोशोनी संख्या विशेनी वाद करी सु तमने थसे के कोशोनी संख्या एवडी कितली हसे तमे या जोई शको छो तो कोशोनी संख्या ना आधारे सजीवोना बे प्रकार पड़े छे एक कोशिय सजीव औने बहु कोशिय सजीव तमने प्रश्णों थसे के एक कोशिय सजीव इतले वड़ी शू और बहु कोशिय सजीव इतले वड़ी शू शू थी प्यला आपडे एक कोशिय सजीव विशे नी समझ मिल विए एक कोशिय के जे सजीव ना सरीर फक्त एकज कोशना बनेला छे एवा सजीव ने एक कोशिय सजीव कहेवाई छे हवो तमने प्रश्ण थाए आवा वड़ी काया सजीव छे तो आवा सजीव ना बे चित्रो में तमने यह बताव्या छे एक छे अमीबा अने बीजू छे पैरा मिश्यम हवे आना दी आगल वात करिये तो बीजेओ कयो पहागतो याद करो जीए तमे तरहत क्यासो के बीजा आता बहु कोशिय सजीव चलो एनी समझ मिल विए बहु एतले वधारे अने कोशिय कोश मतलब के जे सजीव ना सरीर एक करता वधारे कोशो पेगा मली ने बनेला होई छे आवा सजीव ने बहु कोशिय सजीव कहे छे तमने प्रश्णों थसे के आवा बहु कोशिय सजीव वधाई कहा छे तो एना में तमने यहां कितलाक चित्रो बतावे छे तो तमें यहां जो ही शको छो के मनुश्य गुलापनों छोड पेंस उंदर किडी मकोडा अने लिम्डो आ कितलाक बहु कोशिय सजीव ना उदारन पर अई तमारे द्यान राखवू जरूरी छे के शुपकत आठ्लाज बहु कोशिय सजीव थे कि में जितला कया एटलाज एक कर्स सजीव ना विलकुल नथि मेतों या तमने कितला कज उदारणा प्या छे ए सिवाईना पण एक कोशिय औने बहु कोशिय सजीवों छे तमे नरी आखे जुओ छो एवा मुट्टा भागना सजीवों बहु कोशिय सजीवों छे हवे आपने सजीव मा कोशो ना आकार विशेनी वाद करिये तो जेम एना कोशो नी संख्याना आधार एना अलग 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 प्रकार छे एम सजीव मा कोशो नो आकार पन अलग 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 छे तमने तरसे तो एनो आकार के ओ छे एज उँँ तमने समझाओ छू तो या अमी बानू चित्र तमें जुई शको छो आ एक कोश्टिय सजीव छे मतलब गया एकज कोश्ट नू बने लू जे लिए एक पोटे कोश्ट छे उपना समझी लेए तो आ कोश्ट नू आकार कैं हो छे तमें आम जोस्तों तैनों कोई आकार तमें कई सक्षों नहीं कान कि आ एक अनियमीत आकार छे मित्रों अमीबानों कोई चोकस आकार होतो नथी ए पोतानों आकार सतत बदल्या करे छे अवर तमने प्रश्ण थाए कि आकार सुकाम बदले छे तो यहां में आकरती मां बे तीर वड़े दर्शाव्यू छे ए एना खोटा पग छे अवर तमने आमाट एक नवो प्रश्णा होसे खोटा पग एवली सु होए केवा होए तो आखोटा पग वी से तमें दोर्ण साथ मां सिख्या छो के अमीबाने ज्यारे खोराख ग्रहन नी जरूरियात लागे अथवा एने एक जग्याए थी बीजी जग्याए स्थाना अंतर करवू पग नथी पन एमा थी निकलता प्रवर्दो छे आ खोटा पग नी मद थी एक गती करी शके छे अने खोराख ग्रहन करी शके छे तो आ एक एवा कोशो नी वाच छे के जेनों कोई च्वक्कास आकार नथी पन ए अनियमीत आकार धरावे छे होए तमने प्रश्ण धाय जो तमें जानता होहे चाङ चारों आ चितर ने ध्यान पूर्वक निहाडो आ चितर मा तमें जोई शको छो के आपडा रुधीर मा एल circles मां आवेला स्वेत कणों आ काउन्ट पन कहे छे एतला माटेनों टूंकु नाम WBC पन छे तो आ मनुष्यना रुधीर मां आवेला स्व पण पोतानों आकार बदली शुके अवेवो तमने चीत्र बतावी रहे होचु एक निच्छीत आकार छे केवो आकार छे त्यानती जुवो अन्ने विचारो तो तमें क्या शो कि आ चीत्रमा देखाता कोशो एक घोल छे थोड़ा चप्टा छे अन्ने लंबाएला छे आवा ग येमा तमें कितलाक लांबा अन्ने बन्ने छेड़ेती अणी वड़ा कोशो जुई शको छो त्यामनों आकार तमें आकार ने कया आकार क्या शो विचारो जुई ये जो आ आकार ने त्राका कार केवाई छे अन्ने आ कोशो काया छे तो आ आपड़ा स्नायू कोशो छे जे आ आपड़ा सरिर्मा आवेला स्नायूओमा आ कोशो होई छे एना धी आगर तमे आ आकृती जुओ छो एमा तमे जोई शको छो के आ कोशो लामबा छे औने बन्ने छेडे थी उपर औने नीचे आईयाँ तमने तीर वड़े बतावानो प्रहेत्ना करू छो तमे बन्ने छेडे उपर औने नीचे जोई शको छो के आईयाँ आजे छे ए शाखा हो छे आईयाँ नीचे पन जोई शको छो आने शाखा क्या वास्ते शाखा है लगे आना ना ना भाग तो आप बन्ने छेडे थी शाखा वाड़ा कोशो छे औने लामबा छे तो आ कोश्ट क संदेश आनु वहन करें दमें कि याद करो तमने पग्मा कीडी करडे के जब तो तो तरत तमने खबर पड़े जए टो तमारा पग्मा रहेला चेता कोशत द्वारा तमारा मगजने संदेशो पोचे छे अने तमें त्या जूओ छो के मने तो कांटो वागियो अथुआ मने कीडी करडी तो आ संदेशानू वहन जे थाई छे ए आ चेता कोश द्वारा थाई छे तो मित्रो आ वाद थाईगी कोशो ना आकार विशेनी हवे आपने एना दी आगळ कोशो ना कद पीसेनी वाद करीशो टूंक मा कद ए तमें विग्णयान मा जानों छो कि कोई वस्तू ए टोकेली जग्याने एनू कद कहे छे तो जे कोशो छे एक माइक्रो मिटर थिलाई अने कितलाक मिली मिटर सुधीनू कद धरावे छे तमारा माट्या माइक्रो मिटर नवो शब्दा एक माइक्रो मिटर एकले शूं तो एक माइक्रो मिटर एकले एक मिटर नो दस लाख मो भाग आने वधार सारी जीते समझिये तो एक मिटर लंबाई लेए औने आपड़े एना दस लाख भाग करिये औने यहमां थी एक भाग आपड़े लेए तो एने कैसू आपड़े एक म आटला नाना कदना कोशो परण होई छे उपरान कितला कोशो सेंटिमीटर जेतला लांबा परण हुए छे सव थी नाना कोश नी वाद करिये तो बैक्टेरियल कोश एले के बैक्टेरिया मां आवेला कोशो आमें 1-2 मा ब्याक्टेरिया विसे नो विष्त्रू दभ्यास करी गया छो एटले एविसे वाद करवानी मने जरूरिया जणाती नथी तो आप ब्याक्टेरियाल कोस्ट छे एनुकद 0.1 थी 0.5 माइक्रो मिटर जेटलू छे मतलब कि 1 माइक्रो मिटर जेतलू पन नथी 1 माइक्रो मिटर थी पन खणू नानू छे आ बैक्टरियल कोष्णू कद हवे सवथी मोटा कोष्णी वाद करवी होए तो तो ए छे शाह म्रुगनू इंडू शाह म्रुगनू इंडू जे ए पन एक कोषद छे औने एनू कद 113 मिलिमिटर बाई 130 मिलिमिटर छे आटलू कद ए शाह म्रुगना इंडानू होई जे मतलब कि घणू मोटू आ कोष्णू कद छे तमर मित्रों यहां एक वाद ध्यानमा राख विजुए कि कोष ना कद ने प्राणी ना कद साथे कोई लेवा दिवा नथी तमने एवो विचारावत होशे कि आथी ना कोषो तो घणा मोटा आशे ज्यारे उंदर ना कोषो तो खुबना ना आशे ना एवो बिलकूल नथी कोई प्राणी ना कद साथे कोषो ना कद ने कई लेवा दिवा नथी पन कोषो ना कद ने एना कारिय साथे लेवा दिवा छे तो आवाद थाई गई कोषो ना कद विशेनी मित्रो हवे हुँ तमने स्वाध्याई कारिय स्वापू ए पेला आजे आपड़े सु सु सिख्या ए जरा याद करी लेए सौथी पेला तो आपड़े ए सिख्या के मानव सरीर ए विवीद तंत्रों नू बनेलू छे तंत्रों ए विवीद अंगों ना बनेला छे विवीद अंगों ए पेशियों ना बनेला छे औने पेशी ए कोषो नी बनेली छे साधे आपड़े एपन सिख्या कि कोश ए कोईपन सजीव सरीर नो नानाम नानो रचनात्मक अने क्रियात्मक एकम छे साधे आपड़े ए सिख्या कि आ कोशों नो सव प्रथम अभ्यास रोबर्ट हुक नामना वैग्नयानी के करेलो पछी धी आपड़े वाद करिये तो आजी कोश छे ए कोश नी गणी विविदता चे कोशों मा गणी विविदता चे अने औनी संख्या मा पन विविदता चे संख्याना आधार सजीवो ना बे भाग पड़िया, एक कोस्तिय सजीवो औने बहु कोस्तिय सजीवो HD ते एना आकार ना आधारे पण विविद प्रकार ना कोशो जोया साथे साथे आपडे कोशो ना कद विशेनो पण अभ्यास करियो कि कोशो ना कद एक कितलाक माइक्रो मिटर थी लई अने कितलाक सेंटी मिटर सुधी नूपाण होई छे हवे तमें जे सिख्या एमाधी तमने कितलू याद रहिऊ अथवा तमें कितलू समझी शक्या एपण जानवू अगत्य नूँ छे तो तमारी सामें मुँ एक प्रश्ण मुकू छो आ स्लाइड ने ध्यान पूर्वक जुओ अईया प्रश्ण ने पेला वांचो प्रश्ण तमें वांचो तो तमने आर इतनों प्रश्ण यां लखेलो छे नीचे आपेला सजीवो नू एक कोसिय सजीवो अने बहु कोसिय सजीवो मा वर्गी करण करो तो तमें कैसो क्या हिया वर्गी करण करवानू छे पन शानू वर्गी करण तो एक कोसिय सजीवो अने बहु कोसिय सजीवो नू वर्गी करण करवानू छे मिसट हवए आजे चित्रों जे एकुन चाह चित्रों उत् Mais कितलाक एक कोस्तिय sas org शे आणे कितलाक बहु औ क afford सजीवों चे आ ने तमें तमारी 10मा का । आणी यादी बनावै आध यादी बनावाई भाद आमा धी कया एक कोस्तिय सजीवो छे अने कया बहु कोस्तिय सजीवो छे जवाब लखो अने आ जवाब तमे तमारा सिक्षक स्री ने बताओ अना तमे लखेलो जवाब ए साचो छे क्ये खोटो छे ए चकाश्वानों प्रायत्न करो હવે आનાદી આગળના આવતા અંકમાં એલે આવતા એપિસોડમાં આપણે શૂ સીખીશું સાથે સાથે વનસપદી કોશ અને પ્રાણી કોશની પણ આપણે ચર્ચા કરીશું વનસપદી કોશ અને પ્રાણી કોશ વચ્ચે શું ફરક છે એનો પણ તમે અભ્યાસ કર્શું જે તમે આવતા એપીશોડ માં શીખો આશારઆ ખુંજું તમને આજના એપીશોદમાં ખૂબ મજે આવીશે અને તમને સોટ નો સીખૌ મળુશે આવીશે આવજે આવજે આવજોં Good morning students. I am glad that we could meet today. Dear students, in activity 7a, we are going to make sentences using have. So get ready for activity 7a. Activity 7a is the નો સતહીથ નો સિં નો સિં નો હજં નો સિં સિં ને સિં પંનુઈ સારિં સે સિં સિં સારારારં સે સિં Good morning students. I am glad that we could meet today. Dear students, in activity 7a, we are going to make sentences using have. So, get ready for activity 7A Activity 7A, it is given on page number 37, unit 4 Let's read the instruction Activity 7A Vrindha, Ali, Chintan, Anju and Amit have planned a picnic Use these clues and make sentences So, Vidya Dimitro, as I told you In this activity, we have to prepare the sentences How we will prepare the questions? There are clues given here See, how many clues are there? 1 to 9 Apra darek clue nema achishu ane we will make a sentence Fine So, you keep your pencils ready You may write this down in your notebooks Tamarai text book ma jaggy aapi na thi Pan tamarai notebooks ma a sentence is lakishu kushu The first clue Invite lila divyesh jaymini viral Students, this is the first clue Ane ena adhaare keu sentence mana vi shakai It is given in the example Action word is invite Kone invitation aap yu chhe Vrindha, Ali, Chintan, Anju and Amit Aetle vaakya ane shwari baad kibirthi thashe They have Right Now we know ke jare have no aap na uphyok karta hoi Aetle tiyar baad Action word aap na laiye chhe So, the action word is invite Ane what do we use? E-D So, they have invited Kone invitation aap yu chhe? Lila divyesh jaymini and viral So, the sentence is ready Ewa iya bae i chhe to ek ino drop thashe So, the sentence would be They have invited Lila divyesh jaymini and viral Now, let us look at the second clue given in the textbook Decide to go to kabir word So, how to prepare a sentence now? Yad rako example ma ke virite Vaakya ni sharubat thayati Te have Then, let us take the action word Decide Te arbaad na shula ga vishu E-D Then, the rest of the clue To go to kabir word A sentence is ready It is very simple And here Two E's are there So, we will drop One of the E's So, the sentence now is They have decided To go to kabir word Okay, let us take the next clue Write a leave note To the teacher How to begin a sentence? They have Hev pachitarat action word mukhyay Write Tamaar amathi gana mitra am kese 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 ranyan pan e di aave Pan yad rakhou Do you remember? Aapnei vaat kari hati ki kite lak action words na spelling Anei pronunciation banne change sae jai che So, write nushu thashe Yes, written Have written They have written They have written And then, the rest of the part A leave note to the teacher They have written A leave note to the teacher Let's take the next clue Collect some games How to begin a sentence? Yes, very good Yes, very good They have Then, the action word Then, here Yes Ed Requested Then, this part Vrundha's mother to make snacks They have requested Vrundha's mother To make snacks Dyaarthi mitra tamnei khyar avi gana Aapnei vaakya ne shwaruvatma Dhe mukke chhe Tiyarabad have Tiyarabad action word ne Edik mukke chhe Jo action word nu form Allag hoy To We use that form Right So, they have requested Vrundha's mother To make snacks Let's take the next clue Pack things So, Vakya ne shwaruvatma They have Then, the action word It's very simple now Packed Things Seven Request Ali's father To land a camera So, the correct sentence is They have requested Ali's father To land a camera Anju agrees to keep an account Anju has agreed To keep an account Lila and Kanu Book seats in a private bus Dear children Have booked seats in a private bus Now, it's time for activity 7b Now, let me read the instruction of activity 7b for you It is 2 hours before the annual examination Write a paragraph Describing what you have done Ask yourself Am I ready? Friends Exam ni tayyari karwani hoi Just 2 hours are left Then How to become ready? What makes you ready for the exam? Of course Exam mātani jaroori Sadan sādhan sāma gari jodhe rākhhi lai ye Ane biju Taiyari Revision Karhi lhe ho pade ne? Aab bannne hoi Tiyarej Bandha taiyar kewai Ewa agar nai Tau bas aana jwishe Aapne activity 7b mā lakhuwa nunche Savu bela Example joe lhe ye Let's read the example I have put two pens in my compass box I have Howe shun lakhe shun Two pens put in compass box Ektu toh beraabar Porn biju shun johi ye Friends Tamaar aap e jupar Ketilik lines aapel lhi chhe Thikše Ema ave Aakla pashina answers aapde lakhi shu Tamaari screen par Ketilak sample sentences haše Tame e lakhi chakou chho Athwa Tamaari jatye banavela sentences pere lakhi chakou chho But for now Let us Read Read and write These sample sentences I have Put One Pencil In My Compass box Agatshu lakhi shakai Choye sentence I have put an eraser in my compass box Agar lakhi aapnei vaakhi aapnei vaakhiya Ane scale Ane scale Kyaa kashuk dhormaianu jarur padhi to Protector no padei upyog thai shakke Toh juhu aapnei vaakhi aapnei vaakhi aapnei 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 lakhi laiye I have put a sharpiner, a scale and a protector to जो ये आगर शू लखाई छे I have read all the units from the textbook परिक्ष्रानी तयारी मा आकी textbook मांची ले भी पड़े चलो आ sentence पर लखी लईए I have read all the units from the textbook I have read all the units from the practice book and notebook too I have read all the units from the practice book and notebook too Full stop Friends, आक्डू तो लख्यू पर ब्लांक पच्छी एक statement है Oh, I have forgotten to study this lesson But I still have two hours I can read this unit But I still have two hours Full stop I can read this unit So, friends The question was As per the instruction Am I ready? तो आपने आकलो पड़ू लख्यू एना परती शू लखे छे Are you ready? Yes Yes I am ready for the examination I am well prepared A sentences पड़ता में लखिशो को चो Yes I am ready for the examination I am well prepared So, friends You are well prepared That is your preparation For exam Or for language For English आसाते आपने एक्टिवीटी सेविन पूरी थाइगे And it's time to say Bye-bye